हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जो झारखंड में जेएसएससी की तरफ से Jharkhand Police उत्पाद सिपाही का पद पर बहाली का अपडेट निकाला गया है, जिसमें परीक्षा का स्वरूप, जिसमें लिखित परीक्षा, शारीरिक परीक्षा और चिकित्सा परीक्षा का जो परीक्षा का स्वरूप होने वाला है, उसमें लिखित परीक्षा में दो पाठ्यक्रम का वीडियो मैं बना चुका हूँ। पहला भाषा ज्ञान का परीक्षा का जो पाठ्यक्रम आने वाला है और दूसरा जनजातीय भाषा ज्ञान परीक्षा का जो पाठ्यक्रम में परीक्षा में जो आने वाला है क्वेश्चन, उसका वीडियो मैं अपने चैनल में अपलोड कर चुका हूँ। उसमें क्या क्या क्वेश्चन आएंगे, कौन से पाठ से आएंगे, कौन सा बुक से आपको तैयारी करना है, वो सब डिटेल हम उसका वीडियो बनाकर अपने चैनल में अपलोड कर चुके। अगर आप उसका वीडियो नहीं देखे तो आप मेरे चैनल में जाकर देख सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी चले जाइए, वहाँ पर आपको पहला से लेकर तीन अंक तक जितना भी आपको लिंक मिलेगा उसी का वीडियो मिलेगा। आप चाहे तो जाकर देख सकते हैं कौन सा बुक से तैयारी करना है भाषा ज्ञान का परीक्षा का और जनजातीय अन्य भाषा ज्ञान का परीक्षा का कौन सा बुक से तैयारी करना है, वो उसका वीडियो बनाकर अपलोड कर चुका हूँ। और आज के इस वीडियो में हम आपको पत्र थ्री मतलब समान अध्ययन, झारखंड राज्य संबंधित ज्ञान परीक्षा, सामाजिक विज्ञान, सामाजिक गणित, सामान्य विज्ञान, सामान्य गणित में जो क्वेश्चन आने वाले पत्र थ्री में जो बताया गया है सामान्य अध्ययन या फिर झारखंड राज्य से संबंधित जो क्वेश्चन आने वाले, उसके अलावा गणित और विज्ञान का जो परीक्षा में यहाँ पर क्वेश्चन आने वाले उसका पूरा डिटेल हम आपको देंगे कि कौन सा पार्ट से यहाँ पर आने वाला है और कैसा क्वेश्चन रहेगा। तो आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा, हम पूरा अपडेट आपको इसमें देंगे और आपको बता देंगे कि कौन सा इसमें क्वेश्चन आने वाला है। आप उसको याद कर लीजिएगा तो आप इसके परीक्षा जो होने वाला है लिखित परीक्षा उत्पाद सिपाही का, तो आसानी से आप लिखित परीक्षा पास कर सकते हैं। तो चलिए बिना टाइम गवाए वीडियो को शुरू करते हैं। तो अब आप देख सकते हैं यहाँ पर इसका एडवर्टाइजमेंट खुल चुका है। पत्र थ्री में यहाँ पर लिखा हुआ है, इस पत्र में पूछे जाने वाले प्रश्न की संख्या 120 रहेगी। पहला समान अध्ययन जिसमें 40 प्रश्न रहेंगे। उसके बाद झारखंड राज्य से संबंधित ज्ञान परीक्षा यहाँ पर आपका 50 प्रश्न रहेंगे। उसके अलावा सामान्य विज्ञान 20 प्रश्न रहेंगे, सामान्य गणित 10 प्रश्न रहेंगे, टोटल 120 प्रश्न रहेंगे। तो चलिए जान लेते हैं इसमें कौन कौन सा आपका परीक्षा में जो है क्वेश्चन आने वाले। तो सबसे पहले हम सामान्य अध्ययन की बात कर लेते हैं। देखिए, जब आप परीक्षा लिखने के लिए जाएंगे तो सामान्य अध्ययन में आपको कौन से प्रश्न आएंगे हम बता देते हैं। इनमें से प्रश्न का उद्देश्य अभ्यर्थी के आसपास के वातावरण, सामान्य जानकारी तथा समाज उनके अनुप्रयोग के संबंधित उसकी योग्यता जांच करना होगा। वर्तमान घटनाएं और दिन प्रतिदिन की घटनाएं, सूक्ष्म अवलोकन, उनके प्रति वैज्ञानिक दृष्टिकोण जैसे मामले की जानकारी जिसे किसी भी शिक्षित व्यक्ति की अपेक्षा की जा सकती है। इससे झारखंड राज्य एवं भारत राज्य संबंधित विशेष रूप से यथासंभव प्रश्न पूछे जा सकते हैं। समसामयिक विषय, राष्ट्रीय एवं राज्य स्तरीय पुरस्कार, भारतीय भाषाएं, पुस्तक लिपि, राजधानी मुद्रा, खेल खिलाड़ी, महत्वपूर्ण घटनाएं, भारत का इतिहास, संस्कृति, भूगोल, पर्यावरण, स्वतंत्र आंदोलन, भारतीय कृषि तथा प्राकृतिक संसाधन की प्रमुख विशेषता एवं भारत का संविधान एवं राज्य व्यवस्था, पंचायती राज, सामुदायिक विकास, झारखंड राज्य की सामयिक जानकारी। तो ये सब जितना भी मैं आपको बताया हूँ घटनाएं जितना भी है खेल कूद से या फिर करंट अफेयर जो जो घटना अभी हुई है 2016 से लेकर 18 तक में, उसके अलावा राजनीतिक भारत में जितनी भी राजनीतिक व्यवस्था हुई है वो सब, भारत का इतिहास, भूगोल, पर्यावरण, स्वतंत्र आंदोलन, भारतीय कृषि, प्रकृति संसाधन, ये सब आपका क्वेश्चन मिलेगा। जी हाँ, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। देखिए यहाँ पर आपको स्क्रीन में जो दिखाया जा रहा है, आप इसका स्क्रीनशॉट यहाँ से ले लीजिए और इसमें जितना भी आपको सब्जेक्ट मैं बता रहा हूँ यही सबसे आपका सामान्य ज्ञान में क्वेश्चन पूछे जाएंगे। जी हाँ, ये सभी इतिहास में जितना भी हुआ है, भारत में जितना भी इतिहास हुआ है, जितना भी करंट अफेयर हुआ है 2016 से लेकर 18 तक में, ये सब क्वेश्चन आपको यहाँ पर पूछे जाएंगे। उसके बाद सेकंड नंबर में आपका क्या बोला गया, झारखंड राज्य से संबंधित ज्ञान। जी हाँ, अब यहाँ पर आ जाइए, आपको यहाँ पर सिर्फ झारखंड राज्य से संबंधित क्वेश्चन ही 50 प्रश्न पूछे जाएंगे। तो देखिए इसमें क्या क्या इसमें सब्जेक्ट रहेगा वो जान लीजिए। झारखंड राज्य के भूगोल, तो झारखंड राज्य के भूगोल का यहाँ पर क्वेश्चन आएगा। उसके बाद इतिहास, झारखंड राज्य में जितना भी इतिहास हुआ है, सभ्यता, संस्कृति, भाषा, साहित्य, स्थान, खनिज, उद्योग, राष्ट्रीय आंदोलन में झारखंड का योगदान, विकास योजना, खेल खिलाड़ी इत्यादि। तो ये सभी सब्जेक्ट, ये सभी जितना भी पाठ्यक्रम है आपको सारा याद करना पड़ेगा। झारखंड से रिलेटेड जितना भी इतिहास हुआ है, जितना भी इससे संबंधित जितना भी क्वेश्चन होगा, यही सब आपको याद करना है। उसके बाद देखिए सामान्य विज्ञान, अब देखिए सामान्य विज्ञान आपका साइंस में कौन सा क्वेश्चन आएगा इसको जान लीजिए। सामान्य विज्ञान के प्रश्न दिन प्रतिदिन अवलोकन एवं अनुभव पर आधारित विज्ञान की सामान्य समझ एवं परिबोध से संबंधित विषय रहेंगे, जैसे कि एक सुरक्षित व्यक्ति से जिसने किसी विज्ञान का विषय का विशेष अध्ययन नहीं किया हो अपेक्षित। तो देखिए यहाँ पर आपको बोला जा रहा है कि सामान्य विज्ञान जो आपका मैट्रिक लेवल में जो भी आप साइंस बुक से पढ़े होंगे, जो भी घटनाएं, जितना भी सामान्य विज्ञान जो होता है वो आपको मैट्रिक लेवल का बुक आपको ले लेना है। विज्ञान का मैट्रिक लेवल का बुक आपको ले लेना है और उसी से आपको पढ़ना है, ठीक है। उसका बुक भी आपको मैं बता दूंगा, एक और वीडियो बना दूंगा और उसमें आपको झारखंड संबंधित ज्ञान परीक्षा का जितना भी क्वेश्चन रहेगा वो आपको बता दूंगा। उसके अलावा सामान्य विज्ञान साइंस का जो क्वेश्चन रहेगा, एक दो हिंट्स आपको मैं आपको दे दूंगा, उस आधार पर आप उसे याद कर लीजिएगा और उसका तैयारी कीजिएगा। अगर आपके पास मैट्रिक का बुक होगा साइंस का, या फिर आपका झारखंड से रिलेटेड जितना भी आपका इतिहास का बुक होगा वो आप कर ही सकते हैं। तो इसी तरह से आपको यहाँ पर तैयारी करना है। उसके बाद देखिए घा नंबर सामान्य गणित। देखिए अब सामान्य गणित में यहाँ क्या लिखा हुआ, इस विषय में सामान्यतः मैट्रिक 10वीं कक्षा स्तर के अंक से संबंधित प्रश्न रहेंगे। तो यहाँ पर देखिए 10वीं क्लास का जो बुक होगा मैथ का, वो आपको ले लेना है मैथ का बुक, और उसमें जितना भी क्वेश्चन होगा उसी को आपको यहाँ पर याद करना है, उसी को आपको रिवाइज कर लेना है, क्योंकि यहाँ पर लिख दिया गया है साफ तौर पर कि मैट्रिक स्तर से ही क्वेश्चन उठाए जाएंगे। तो मैट्रिक एग्जाम में जितना भी आप तैयारी किए होंगे, गणित का गणित का बुक आप पढ़े होंगे, उसका आपको ले लेना है एक बुक और आपको मैथ का तैयारी करना है। तो ये आपका क्वेश्चन हो गया, 120 अंक का क्वेश्चन हो गया। तो यही आपको तैयारी करना है। इसका बुक का मैं आपको एक और वीडियो बना दूंगा जिसमें आपको का खा गा घा से लेकर जितना भी मैं बताया हूँ, सामाजिक विज्ञान, सामान्य गणित, झारखंड से रिलेटेड क्वेश्चन, इतिहास और सामान्य अध्ययन, तो ये चारों सब्जेक्ट का जो बुक होगा मैं आपको उससे रिलेटेड एक वीडियो बना दूंगा। आप उसे देखकर उस बुक को परचेस कर लीजिएगा, उसके बाद आप इसका तैयारी कर सकते हैं। तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और इसका तैयारी कर सकते हैं। जब आप इसका परीक्षा पास कर लेंगे उसके बाद ही आपको शारीरिक जांच परीक्षा में लिया जाएगा। शारीरिक जांच परीक्षा में आपको क्या करना होगा, देखिए शारीरिक जांच परीक्षा में बताया गया ऊंचाई एवं सीना की माप की जांच की जाएगी, जिसमें महिला की सिर्फ ऊंचाई माप की जाएगी। जी हाँ, महिला लोग को सिर्फ हाइट नापा जाएगा और पुरुषों को ऊंचाई के साथ उनका सीना, चेस्ट भी मापा जाएगा। और साथ ही साथ आपका दौड़ होगा। जी हाँ दोस्तों, इसमें दौड़ होगा। पुरुषों के लिए 10 किलोमीटर एक घंटा में दौड़ पूरा करना पड़ेगा। जी हाँ, एक घंटा में पुरुषों को दौड़ पूरा करना पड़ेगा 10 किलोमीटर का। और महिला लोग को जो बताया गया है 5 किलोमीटर, 5 किलोमीटर बताया गया है 40 मिनट में। तो 40 मिनट में महिला लोग को दौड़ पूरा करना है 5 किलोमीटर और पुरुष लोग को 10 किलोमीटर दौड़ करना है एक घंटा में। जी हाँ, तो इस तरह से फिजिकल का परीक्षा बनाया गया है। तो इस तरह से अगर आप इसे क्वालिफाई कर जाते हैं उसके बाद आप चिकित्सा जांच परीक्षा में पहुंच पाएंगे। चिकित्सा जांच परीक्षा में बताया गया है कि जो लिखित और शारीरिक परीक्षा में पास होंगे वही लोग चिकित्सा जांच परीक्षा में पहुंचेंगे। और इसका जो जांच होगा असैनिक शल्य चिकित्सा सह मुख्य चिकित्सा पदाधिकारी द्वारा इसका जो है सिलेक्शन लिया जाएगा, इसका जांच होगा और उसके बाद ही इनका मेरिट बनेगा और इनको सिलेक्शन लिया जाएगा। तो ये है आपका पूरा सिलेक्शन का स्वरूप। आशा करता हूँ वीडियो में आपको सारा कुछ समझ में आ गया होगा। अब इसका कौन-कौन सा बुक आपको पढ़ना है उसका वीडियो मैं अगले एपिसोड में बना दूंगा। अगर इससे पहले का एपिसोड आप नहीं देखे हैं, जनजाति भाषा में क्या-क्या पढ़ना है या फिर पत्र वन भाषा का ज्ञान में आपको क्या-क्या पढ़ना है उसका वीडियो आप नहीं देखे तो मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में चले जाइए, वहाँ पे आपको लिंक मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके उसका वीडियो देख सकते हैं और आप इसका पूरा तैयारी कर सकते हो। उसमें पूरा डिटेल में बताया गया कि कौन-कौन सा बुक से आपको पढ़ना है लिखित परीक्षा को पास करने के लिए, तभी आप शारीरिक जांच परीक्षा में पहुंचेंगे और चिकित्सा जांच परीक्षा में आप पहुंच पाएंगे। तो आशा करता हूं वीडियो में सारा कुछ आपको समझ में आ गया। तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। और उसके बाद special branch constable closure cadre का बहाली है उसका भी मैं वीडियो बनाऊंगा, तो आप मेरे चैनल के साथ बने रहे। उसमें किस तरह से सिलेक्शन होगा, कैसा आपका पाठ्यक्रम होगा, लिखित परीक्षा में किस तरह से क्वेश्चन आएंगे, उसका वीडियो मैं अब इसके बाद बनाने वाला हूं। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं। तो चलिए आज के इस वीडियो में इजाज़त चाहूँगा, कल फिर मिलूंगा एक नए वीडियो के साथ। आपको वीडियो पसंद आएगा तो लाइक और शेयर कीजिएगा, और अगर आपके मन में कोई भी सवाल होगा तो कमेंट कीजिएगा, मैं आपका रिप्लाई करने का जरूर कोशिश करूंगा। तो आज के लिए इजाज़त चाहूँगा, कल फिर मिलूंगा एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए ध्यान रखिएगा अपना। नमस्कार।